नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि apcil 625 tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, apcil 625 tablet को कैसे लेना चाहिए और apcil tablet की वजह से क्या Side Effects हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि apcil tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए। apcil एक ब्रांड नेम है। apcil 625 tablet के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है। apcil tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन अमोक्सिसिलिन 500 mg और क्लैवुलैनिक एसिड 125 mg होता है। apcil tablet एक एंटीबायोटिक दवा है। apcil tablet का उपयोग शरीर में बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने पर किया जाता है, जैसे फेफड़ों में बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने पर, निमोनिया होने पर, खांसी होने पर, पेट में इन्फेक्शन होने पर, दांतों या मसूड़ों में इन्फेक्शन होने पर, जोड़ों या हड्डियों में इन्फेक्शन होने पर, पेशाब में इन्फेक्शन होने पर और कान, नाक, गले या त्वचा पर इन्फेक्शन होने पर डॉक्टर apcil tablet को लेने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा त्वचा पर कोई फोड़ा फुंसी होने पर, त्वचा पर कोई घाव होने पर या त्वचा पर कोई इन्फेक्शन होने पर भी डॉक्टर apcil tablet को लेने की सलाह दे सकता है। शरीर में इन्फेक्शन होने पर बुखार हो सकता है, इसलिए बुखार होने पर भी डॉक्टर apcil tablet को लेने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी कंडीशंस है जिनमें आपका डॉक्टर apcil tablet को लेने की सलाह दे सकता है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। Side Effects की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में apcil tablet की वजह से कोई Side Effects नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में apcil tablet की वजह से कुछ Side Effects हो सकते हैं, जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, बदहजमी होना, त्वचा पर रैशेस होना, त्वचा पर खुजली होना, पेट में दर्द होना और दस्त होना आदि Side Effects apcil tablet की वजह से हो सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि apcil tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। apcil tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आमतौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर apcil 625 tablet को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं। apcil tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको apcil tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि apcil tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। apcil tablet को केवल उतने समय के लिए ही लेना चाहिए जितने समय के लिए आपके डॉक्टर ने apcil tablet को लेने की सलाह दी है, क्योंकि लगातार ज्यादा लंबे समय तक apcil tablet को लेने से एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस हो सकता है और एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस होने पर वो एंटीबायोटिक दवा आपके शरीर में काम नहीं करेगी और apcil tablet को अपनी मर्जी से पहले बंद कर देने से आपका इन्फेक्शन वापस आ सकता है। इसलिए आपको apcil tablet को आपके डॉक्टर द्वारा बताए गए समय तक पूरा लेना चाहिए। apcil tablet वायरल इन्फेक्शन होने पर जैसे जुकाम या फ्लू होने पर प्रभावी नहीं होती है। अगर किसी व्यक्ति को लिवर या किडनी की कोई समस्या है तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए, क्योंकि लिवर और किडनी की बीमारी से पीड़ित व्यक्तियों में apcil tablet की डोज घटानी पड़ सकती है। अगर किसी व्यक्ति को amoxicillin, clavulanic acid, penicillin antibiotic या सेफ्लोस्पोरिन एंटीबायोटिक दवाओं से एलर्जी है तो ऐसे व्यक्तियों को apcil tablet का सेवन नहीं करना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी बताना चाहिए। वैसे apcil tablet प्रेग्नेंट महिलाओं और गर्भ में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुंचाती है और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी apcil tablet का सेवन करना सुरक्षित है। इसलिए डॉक्टर जरूरत पड़ने पर प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को apcil tablet को लेने की सलाह दे सकता है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका apcil tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।